हेलो एवरीवन, मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज और ये आपका अपना फेवरेट चैनल science world. आज की video में हम class 10th की साइंस का जो फर्स्ट चैप्टर है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, इस चैप्टर में देखिए बहुत सारी एक्टिविटी हैं, उनमें से एक इंपॉर्टेंट एक्टिविटी नंबर 1.5 इसको डिस्कस करने वाले हैं। इस एक्टिविटी में देखिए बेसिकली हमारा टारगेट क्या रहेगा, decomposition reaction of ferrous sulphate. इस एक्टिविटी के जरिए हम चेक करेंगे कि जो ferrous sulphate होता है F E S O four, इसका एक फॉर्मूला है, तो ferrous sulphate जब डिकम्पोज होता है तो क्या प्रोडक्ट बनता है। इस एक्टिविटी के जरिए आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि ferrous sulphate डिकम्पोज हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है, और इस तरह के डिकम्पोजिशन को क्या कहना चाहिए, क्योंकि डिकम्पोजिशन भी तीन प्रकार का होता है। तो वो सब चीज़ें आपको आज के इस video में इस एक्टिविटी के जरिए क्लियर होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video का topic science NCERT activity number 1.5। NCERT activity number 1.5, इसको स्टार्ट करने से पहले हमें कुछ बेसिक चीज़ें मालूम होनी चाहिए। यहाँ पर देखिए हेडिंग क्या डाला है, decomposition reaction of ferrous sulphate. इस लाइन में जो मेन वर्ड आ रहा है वो क्या है, डिकम्पोजिशन। डिकम्पोजिशन का एक्चुअल मतलब क्या होता है, क्या है ये डिकम्पोजिशन? देखिए जब हम किसी रिएक्शन को चेक करते हैं ना कि क्या ये केमिकल रिएक्शन है या नहीं है, तो उसके लिए कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। इस topic पर भी काफ़ी डिटेल video हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगी। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिलेगा, आप एक बार उस video को चेक कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन क्या है, एक ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स है जिसके बेस पे हम पहचान पाते हैं कि कोई रिएक्शन केमिकल रिएक्शन है या नहीं है। लेकिन अगर हम बात करते हैं ना डिकम्पोजिशन रिएक्शन की, तो वो भी तीन प्रकार का होता है। डिकम्पोजिशन बाय हीट, या तो हीट की वजह से डिकम्पोजिशन हो रहा होगा, कोई रिएक्टेंट है वो टूट रहा है और नए प्रोडक्ट बना रहा है लेकिन हीट की वजह से, या फिर पॉसिबिलिटी होती है सेकेंड नंबर पर बाय इलेक्ट्रिसिटी, करंट के बेसिस पर, या फिर तीसरी पॉसिबिलिटी भी है और वो है बाय सनलाइट, ठीक है, जिसको ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी के रिएक्शन भी कहा जाता है। तो चलिए खैर ये डिकम्पोजिशन का मीनिंग क्या है वो आपको क्लियर हो गया। अब चलते हैं आगे कि डिकम्पोजिशन रिएक्शन ferrous sulphate की, इसको हमें प्रैक्टिकली चेक करना है, इसको हमें इस एक्टिविटी के जरिए चेक करना है कि डिकम्पोजिशन हो रहा है ferrous sulphate का या नहीं हो रहा है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हमें जो मटेरियल्स नीड होती है उसको नोट कर लेते हैं। मटेरियल रिक्वायर्ड, क्या क्या मटेरियल आपको चाहिएगा अगर आप इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने जा रहे हैं तो, ठीक है। नंबर फर्स्ट, सबसे पहले तो ferrous sulphate. भाई ferrous sulphate नहीं होगा तो हम एक्टिविटी परफॉर्म कैसे कर पाएंगे, तो ferrous sulphate आपको चाहिए। सेकंड, ड्राई टेस्ट ट्यूब, ठीक है, एक ड्राई टेस्ट ट्यूब आपको चाहिएगी।
बर्नर की आपको जरूरत पड़ेगी जो फ्लेम वगैरह प्रोवाइड, मतलब एक टेम्परेचर दे सके, एक हीट प्रोवाइड कर सके ferrous sulphate को। फोर्थ चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो क्या है, टोंग्स। बेसिकली क्या होता है ना कि जब आप टेस्ट ट्यूब में, अभी हम प्रोसेसर समझेंगे उसका क्या होता है, बाकी शॉर्ट में समझ लेते हैं एक बार। ferrous sulphate को जब आप ऐड करते हैं ना ड्राई टेस्ट ट्यूब में और बर्नर उसको फ्लेम प्रोवाइड कर रहा है, तो टेस्ट ट्यूब काफ़ी गर्म हो जाती है, तो क्या आप उसे हाथ से पकड़ सकते हैं? नहीं ना। तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से टोंग, मतलब एक पकड़ने के लिए डिवाइस होता है सिंपल, जिससे कि आप टेस्ट ट्यूब को होल्ड कर सकते हैं। चलिए खैर, ये तो मटेरियल हुआ जिसकी आपको ज़रूरत होगी इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए। और कौन सी एक्टिविटी? एनसीईआरटी की एक्टिविटी नंबर 1.5, ठीक है। तो मटेरियल के बाद अब आपको देखना है प्रोसीजर क्या है। चलिए प्रोसीजर को डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। ये कैसे फ्लेम दिखाएंगे, ये कोई टेस्ट ट्यूब है, इसमें आपने ferrous sulphate F E S O four, ठीक है, ये टोंग जिससे आप टेस्ट ट्यूब को होल्ड करेंगे। अब इसको लेबल कर लेते हैं पहले डायग्राम को। ये test tube, dry test tube, ये याद रखिएगा। ferrous sulphate फॉर्मूला लिख लेते हैं, ferrous sulphate F E S O four, और ये हमारा बर्नर। क्लियर, ये हमारा हुआ बर्नर। तो देखिए प्रोसीजर क्या है अब इसका। मटेरियल्स तो आप समझ गए क्या क्या हमें चीज़ों की आवश्यकता होगी। आप एक बर्नर लेंगे जो फ्लेम प्रोवाइड करेगा, टेम्परेचर देगा। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करेंगे, एक टेस्ट ट्यूब लेंगे, ड्राई टेस्ट ट्यूब। ये चीज़ याद रखना, ड्राई टेस्ट ट्यूब को आप टोंग, मतलब एक सिंपल डिवाइस होता है जिसकी मदद से आप उसे पकड़ सकते हैं, ताकि जो टेम्परेचर जनरेट होगा ना, जो टेस्ट ट्यूब हमारी गर्म हो जाएगी, उससे हमें कुछ नुकसान ना हो, ठीक है। तो प्रोटेक्शन के लिए होता है सिंपल। तो टोंग की मदद से आप टेस्ट ट्यूब को होल्ड करेंगे और उस टेस्ट ट्यूब में ऐड करेंगे अप्रॉक्स टू ग्राम नियर बाय, दो ग्राम के आसपास आप उसमें ferrous sulphate को ऐड कर देंगे। ferrous sulphate क्रिस्टल्स, ये याद रखना, लिख लेते हैं यहाँ पर क्रिस्टल्स, ठीक है। तो ferrous sulphate के क्रिस्टल्स को आप दो ग्राम उसमें ऐड करेंगे टेस्ट ट्यूब में। अब जैसे जैसे ferrous sulphate गर्म होने लगेगा तो ये ferrous sulphate जो है चेंज कर लेता है अपने कलर को। स्टार्टिंग में जो इसका कलर होता है वो ग्रीन होता है। कैसा होता है? ferrous sulphate ग्रीन कलर का होता है।
ठीक है। लेकिन जब हम इसको टेम्परेचर देते हैं, हीट प्रोवाइड करते हैं ना बर्नर की हेल्प से, तो ये जो ग्रीन कलर है वो चेंज होने लगता है। किस कलर में चेंज हो जाता है? ब्राउनिश ब्लैक कलर में, ठीक है। तो जब स्टार्टिंग में हम देख रहे हैं कि टेस्ट ट्यूब के अंदर हमें ग्रीन कलर दिखाई दे रहा है क्योंकि ferrous sulphate वहां प्रेजेंट था और आपने उसको टेम्परेचर दिया, हीट प्रोवाइड की, तो हीट मिलने पर क्या हुआ, कुछ ही समय बाद, लगभग पाँच मिनट के बाद, तो पाँच मिनट तक जब आप इसको हीट देंगे ना ferrous sulphate के क्रिस्टल्स को, तो ये अपना कलर चेंज करने लगता है और चेंज करके किस कलर में कन्वर्ट हो जाएगा, ब्राउनिश ब्लैक में, ब्राउनिश ब्लैक कलर में। अब आप एक बात सोचिए, जब कलर में बदलाव आ गया तो क्या अभी भी ferrous sulphate होगा? नहीं होगा। इसका मतलब अब एक नई चीज बन चुकी है जिसका नाम होता है F E two O three, ferric oxide. क्या नाम होता है? Ferric oxide. फार्मूला क्या है? F E two O three. और साथ ही जो स्मेल आने लगती है वो सल्फर की स्मेल आने लगती है। कैसी स्मेल आने लगती है? बर्निंग सल्फर की स्मेल, ठीक है, बर्निंग सल्फर की स्मेल आती है, ठीक है। तो अब इस चीज को अगर आप रिएक्शन की फॉर्म में दिखाना चाहते हैं तो देखिए कैसे उसको दिखाएंगे। F E S O four को आपने हीट किया, ठीक है, ड्राई टेस्ट ट्यूब के अंदर ferrous sulphate के क्रिस्टल को, जिसका स्टार्टिंग में कलर कैसा था, ग्रीन कलर था, शॉर्ट में लिख दिया मैंने यहाँ पे। तो आगे क्या बनेगा, प्रोडक्ट जो बन रहा है F E two O three plus sulphur dioxide plus sulphur trioxide. तो ये तीन प्रोडक्ट देखे जाते हैं। तो ये डिकम्पोजिशन रिएक्शन हुई ना। लेकिन आप एक बात सोचिए कि डिकम्पोजिशन रिएक्शन तो है, लेकिन जो मैंने आपको स्टार्टिंग में तीन कैटेगरी बताई थी, वे तीन तरह की पॉसिबिलिटी हो सकती है कि डिकम्पोजिशन रिएक्शन बाय हीट हो सकता है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन बाय इलेक्ट्रिसिटी हो सकता है, या डिकम्पोजिशन रिएक्शन बाय सनलाइट हो सकता है। तो तीन में से कौन सा है? यहाँ पर हीट हमने यूज की ना, ठीक है, तो इसलिए हम इसे क्या बोले, थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन कह सकते हैं, या फिर आप ऐसा भी कह सकते हैं कि डिकम्पोजिशन रिएक्शन बाय हीट, या फिर सीधा शॉर्ट में बोल सकते हैं थर्मल डिकम्पोजिशन। तो यहाँ पर ये जो F E two O three बन रहा है, इसका कलर कैसा होता है? ब्राउनिश कलर होता है, ब्राउनिश ब्लैक कलर देखने को मिलता है। और ब्राउनिश ब्लैक कलर का दिखाई पड़ना ये इंडिकेशन है ferrous sulphate के डिकम्पोजिशन का। और यही एनसीईआरटी की एक्टिविटी नंबर 1.5 का टारगेट था कि भाई decomposition reaction of ferrous sulphate, ferrous sulphate का डिकम्पोजिशन हो रहा है, इस चीज को हमें चेक करना है। तो पता कैसे चला, शुरुआत में ग्रीन कलर था, लेकिन पांच मिनट तक लगभग हीट देने के बाद क्या होगा, दो ग्राम आपने ferrous sulphate के क्रिस्टल लिए थे ड्राई टेस्ट ट्यूब के अंदर और उसको थोड़े समय तक हीट प्रोवाइड की, तो अप्रॉक्स फाइव मिनट के बाद आप क्या देखते हैं कि टेस्ट ट्यूब में कलर चेंज हो रहा है, ग्रीन कलर जो अब ग्रीन नहीं रहा, कैसा हो गया है, ब्राउनिश ब्लैक कलर हो गया है, ठीक है। इसका मतलब एक नया प्रोडक्ट बन चुका है। साथ ही सल्फर के जलने की स्मेल आने लगती है, बर्निंग सल्फर की स्मेल ऑब्जर्व होने लगती है। क्लियर? उस चीज़ को आप रिएक्शन की फॉर्म में ऐसे दिखा सकते हैं। जब हम डिकम्पोजिशन रिएक्शन देखते हैं ferrous sulphate की, तो ferrous sulphate का जब थर्मल डिकम्पोजिशन होता है तो उसका जो ग्रीन कलर था, क्योंकि ferrous sulphate का कैसा कलर होता है स्टार्टिंग में, ग्रीन कलर होता है, लेकिन जब हम उसको लगभग पाँच मिनट के अप्रॉक्स हीट प्रोवाइड करते हैं तो ferrous sulphate अब ferrous sulphate नहीं रहता, वो तीन प्रोडक्ट जनरेट करता है। और वो क्या क्या है, F A two O three, ferric oxide. Ferric इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि आयरन की वैलेंसी यहाँ पर थ्री इस्तेमाल की जा रही है, F A two O three, ठीक है। तो फेरिक ऑक्साइड बनता है जिसका कलर होता है ब्राउनिश ब्लैक। साथ ही सल्फर के जलने की स्मेल आती है जिसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड के जरिए। तो ये तीन प्रोडक्ट बन जाते हैं। क्लियर? आई थिंक आपको NCERT activity 1.5 बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। और अगर आपको video बहुत पसंद आती है तो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ video को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। और कुछ भी अगर साइंस के किसी भी टॉपिक में डाउट लगता है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कोशिश की जाएगी जल्द से जल्द उसी टॉपिक पर वीडियोस को तैयार करने की। और इसी तरह से जुड़े रहिए science world चैनल से। मिलते हैं नेक्स्ट video में साइंस के एक नए टॉपिक के साथ।